नमस्कार दोस्तों, एक और नई वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है, जो कि आज हम आपके सामने एक फिर से बने हुए मकान की जानकारी लेकर आ गए हैं और इस मकान को रिक्शा चालक भी खरीद सकता है। तो अगर आप इस मकान को खरीदना चाहते हैं, इस मकान की कंप्लीट जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, तो सारी जानकारी आपको हम इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और इसी प्रकार की वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जो कि हम आप तो देते रहेंगे सस्ते से भी सस्ते बने हुए मकानों की जानकारी सबसे पहले। और ये जो बना हुआ मकान आपको दिखाया गया आपके मोबाइल की स्क्रीन पे चला गया है, ये मकान है और ये मकान bikau hai. बात कर लेते हैं इस मकान का टोटल निर्माण क्षेत्र, तो ये आपको पूरे 1400 स्क्वायर फीट के अंदर आपको ये मकान देखने को मिल जाता है। मकान के अंदर की बात करें तो इस मकान के अंदर आपको सभी प्रकार की सुविधाएं देखने को मिल जाती हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख ही सकते हैं कि इस मकान के अंदर आपको latrine, bathroom, drawing area hall, गाड़ी पार्किंग, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। बात कर लेते हैं इस मकान के अंदर और भी सुविधाएं, तो और सभी प्रकार की सुविधा मिलेंगी। बात कर लेते हैं फ्रंट साइड में रास्ते की, तो आपको जो यहाँ से रास्ता मिलेगा ये 25 फीट का रास्ता आपको इस मकान के जस्ट साइड से देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं इस मकान के अन्य भी सुविधाएं, तो उससे पहले मैं आपको जानकारी दे देते हैं। अगर आप भी हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपने ज़मीन या फिर अपने मकान को आप बेचना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है। आप इसमें मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपका मकान कहाँ पे bikau hai, किस कीमत में bikau hai और किस लोकेशन पे bikau hai. ये सारी डिटेल आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं, जो कि मैं आपसे संपर्क करूंगा। आपकी वीडियो हमारे चैनल पे बिल्कुल फ्री में अपलोड की जाएगी। इससे आपसे ना वीडियो बनाने को कोई पैसे लिया जाएगा, ना ही उस मकान को बिकने पर आपसे बिल्कुल भी कमीशन नहीं ली जाएगी। तो बात कर लेते हैं मार्केट की दूरी, तो यहाँ से जो आपको मार्केट मिलेगा तो लगभग 2 किलोमीटर की दूरी पे चल के आपको मार्केट भी देखने को मिल जाता है। हाईवे रास्ते की बात करें तो रिंग रोड हाईवे जो आपको यहाँ से मिलेगा तो लगभग 500 मीटर की दूरी पे चल के आपको रिंग रोड हाईवे भी देखने को मिल जाता है। बात कर लेते हैं पेट्रोल पंप की, तो यहाँ पे आपको पेट्रोल पंप भी देखने को मिलेगा।
और इस मकान के अंदर कौन कौन सी सुविधाएँ उपलब्ध हैं तो चलिए हम आपको डिटेल के साथ दे देते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाएगा बेडरूम और माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे आपको ड्राइंग एरिया हॉल और यहाँ पे बेडरूम आपको मिल जाएगा। और बेडरूम की आप फार सीलिंग देख ही सकते हैं कि यहाँ पे आपको ये मिल जाएगा जो आपको किचन देखने को मिल रहा है। और इसके साथ साथ यहाँ पे बात करें तो इस मकान के अंदर आपको टाइल्स की पूरी नीचे जो है ये पत्थर लगा हुआ है और टाइल्स का काफ़ी कम उपयोग किया गया है। बात कर लेते हैं यहाँ पे तो यहाँ पे आपको एक स्टोर रूम भी दिया गया है और यहाँ पे मेन गेट आपको देखने को मिल जाता है। और ये गेट काफ़ी अच्छी कंडीशन के साथ आपको मिलेगा और यहाँ पे आप देख ही सकते हैं, यहाँ पे आपको जीने मिल जाएँगे। जीने के साथ साथ आपको गाड़ी पार्किंग की भी सुविधा यहाँ पे दी गई है। इसके जस्ट साथ से बात कर लेते हैं तो चलिए हम आपको ये भी दिखा देते हैं। यहाँ पे जो आपको मिलेगा, ये आपको बेडरूम मिलेगा और ये बेडरूम काफ़ी अच्छी कंडीशन के साथ आपको यहाँ पे बेडरूम देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे जो आपको देखने को मिलेगा, ये भी आपको बेडरूम ही मिलेगा और ये बेडरूम काफ़ी अच्छी कंडीशन के साथ आपको यहाँ पे बेडरूम मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको इस मकान के अंदर मिल जाता है। बात कर लेते हैं इस मकान के अंदर और भी सुविधाएँ तो और सभी प्रकार की सुविधाएँ देखने को मिलेंगी। तो चलिए हम आपको इस मकान के अंदर ये भी बता देते हैं कि कितने बेडरूम मिलेंगे। तो इस मकान के अंदर आपको लगभग चार बेडरूम आपको इस मकान के अंदर देखने को मिल जाते हैं। बात कर लेते हैं इस मकान से कॉलेज की दूरी तो आपको जो यहाँ से कॉलेज मिलेगा तो लगभग आपको एक किलोमीटर की दूरी पर चल के आपको एक कॉलेज देखने को मिल जाता है। और ये कॉलेज काफ़ी बड़ा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। मालिक का भी हम आपको नाम बता देते हैं। ये बना हुआ मकान आपको बुद्धे, बुद्धा नाम है इस मकान के जो मालिक हैं, इनका नाम है बुद्धा और ये फ़र्स्ट ऑनर से आपको मकान देखने को मिल जाता है। और मालिक की कास्ट की बात करें तो इस मालिक की कास्ट ओबीसी की है। तो अगर आप ओबीसी वाले मकान को खरीदना चाहते हैं तो इस मकान को आप खरीद सकते हैं। मकान में आपको किसी भी तरह का विवाद देखने को नहीं मिलेगा और इस मकान को बहुत ही आसानी से आप खरीद सकते हैं। बात कर लेते हैं यहाँ के वाटर लेवल की। तो चलिए हम आपको यहाँ के वाटर लेवल की भी जानकारी दे देते हैं। यहाँ पे जो आपको प्रेजेंट टाइम वाटर लेवल मिलेगा तो 220 फुट पे आपको यहाँ का वाटर लेवल आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप यहाँ पे समरसेबल या बोरवेल या पानी से अन्य रिलेटेड चीज़ें आप यहाँ पे लगाने की सोच रहे हैं तो आप लगा सकते हैं। बात कर लेते हैं इस मकान की कीमत की तो ये बना हुआ मकान आपको दिया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ आठ लाख रुपए में, जो कि रिक्शा चालक भी खरीद सकता है।
तो अगर आप इसे खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं। सारी जानकारी आपको मैंने इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से शेयर किया हुआ है और हम आपको इस मकान का लोकेशन भी बता देते हैं। लोकेशन काफ़ी ज़बरदस्त दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे देख ही सकते हैं लोकेशन काफ़ी ज़बरदस्त आपको देखने को मिलेगा। चलिए हम आपको लोकेशन भी बता देते हैं। ज़िले की बात कर ले तो यहाँ पे सोलान है और सोलान ज़िले में ही आपको ये मकान देखने को मिलेगा। सोलान एक सिटी है जो कि काफ़ी बड़ी सिटी है और इसे मेट्रो का भी शहर कहा जाता है, जो कि यहाँ पे मेट्रो भी सुविधा उपलब्ध है। और हम आपको ये जो टोला है वहाँ का टोला भी हम आपको बता देते हैं। जगदीशपुरम जो आपको मिलेगा वहीं पे आपको ये मकान सेक्टर सी में आपको देखने को मिल जाता है। राज्य की बात करें तो राज्य यहाँ पे है हिमाचल प्रदेश। तो अगर आप इस लोकेशन को छोड़कर किसी दूसरे लोकेशन पे बने हुए मकान को खरीदना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक कमेंट बॉक्स मिल जाता है। आप इसमें मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं कि आप कहाँ पे मकान खरीदना चाहते हैं, किस कीमत में खरीदना चाहते हैं और किस लोकेशन पे खरीदना चाहते हैं। ये सारी डिटेल आप मुझसे कमेंट करके बता सकते हैं, जो कि मैं आपसे संपर्क करूँगा, यानी कि वहाँ के जो प्रॉपर्टी डीलर होंगे वहाँ से संपर्क करूँगा, वहाँ की वीडियो आपको हमारे चैनल पे देखने को मिलेगी। तो अगर आप इस मकान को खरीदना चाहते हैं और इस मकान के मालिक का कॉन्टैक्ट मोबाइल नंबर जानना चाहते हैं तो मालिक के मोबाइल नंबर के लिए सिर्फ चले जाना होगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वहाँ पे आपको एक छोटी सी लिंक मिल जाएगी। उस लिंक पे जैसे आप टच करेंगे तो इस मकान की पूरी इंफॉर्मेशन आपको लिखी हुई देखने को मिलेगी। और सबसे नीचे जब आप स्क्रॉल करके देखोगे तो आपको वहीं पे मालिक का मोबाइल नंबर मिल जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप मालिक के पास कॉल कर सकते हैं और इस बने हुए मकान को खरीद सकते हैं। तो आई होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और इसी प्रकार की वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे आपको जो सब्सक्राइब लिखा दिखाई दे रहा है इस पर आपको क्लिक करके ऑल पे सिलेक्ट करना होगा ताकि हर कोई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाएगी।